असलाम आलेकूम आप देख रहे हैं टैलन न्यूस मैहूर इमशा शबीर शामिल करेंगे न्यूस हेडलाइन्स मकबूजा कश्मीर की कानूनी हैसित को एक तरफा तबदील करने के भारत के गयर कानूनी एकदाम को तीन परस मुकम्मत मकबूजा वादी में भारत के जाबराना तसल्ट के खिलाफ पाकिस्तान समय दुन्या भह मेरेलियां यो में इस तेह साल पर इसलामबाद की फजाएं कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों से गुंच उठी खाजा असिफ मुशीर अमूर कश्मीर कमर जमान काईरा और सेकेटरी खारज़ा के रेड़ी में शरकत एक मिनत की खामोशी इख्तिया की गई खुसूसी दुआएं की गई पाकिस्तान अपने कश्मीरी भाईयों बहनों की आवास बना रहेगा वजिराजम शेबाश शरीफ का यूमे इस तहसाले कश्मीर के मौके पर खुसूसी पैगाम कहा हम कश्मीरों के जाइज हुकूक के मुकमल हुसूल और हक के खुद इरादियत के लिए हर ममकिन तावन फराहम करते रहेंगे कश्मीरी अवाम अभी तक फौजी मुहासरे में हैं उनकी आला हुर्यत गयादत बदस्तूर कैद है आलमी बरादरी को मकबूजा कश्मीर के दिरीना तनासे को फौरी और जिमादारी के अहसास के साथ हल करना चाहिए चेर्में तहरीक इंसाफ इमरान खान ने आलमी बरादरी की मकबूजा कश्मी में भारती बरबरियत पर खामोशी को काबल मजब्मत करार दे दिया कहते हैं मूदी हकूमत ने मकबूजा जमू कश्मीर की जगराफ वियाई हैसियत को तबदील किया जो चौथे जन्वा कन्विंशन के तहट एक जंगी जर्म है उनका ख्याल था ये अगदाम कश्मीरियों की मुजहमत के जजबे को कुचल देगा लेकिन कश्मीरियों की जिद्ध जगाफ अज़ादी मजबूट होकर हर गुजरते दिन के साथ मुस्तहकम हो रही है आलमी तन्जीम हुमन राइट्स वाच ने मुदी सरकार को अड़ हातों ले लिया कहा मगबूजा जमु कश्मीर में अभी जल्मों बर्बरियत का सलसला जारी है भारत गयर कानूनी तोर पर अज़ादी इजहार राय और दीकर बन्यादी हुकुक को महदूद कर रहा है आलमी अदारे कावादी में सेकैरिटी फोर्सिस की जल्मों बर्बरियत पर शदीद इजहार तश्वीश वजिर आज़म शवाद शरीफ का पंजाब और वलुचिस्तान के सेलाब ज़दा अलाकों का दौरा रेस्क्यू और रिलीव के कामों से मतालिक तफसीली प्रीफिंग मतासरीन के लिए मुख्तस फंड्स बहाली प्रोग्राम की जल्द अक्मील के लिए फौरी खर्च करने का हुकम शवाद शरीफ ने कहा सिलाब ज़दा अलाकों में सुबाई हुकूमतों से मिलकर काम कर रहे हैं इमदादी रखम से लाब मतासरीन पर खर्च होनी चाहिए आर्मी चीफ के पाकिस्तान के लिए एक और बड़ी काविश कमर जावेद बाज़वा का साओधी अरब और यू एई हुकाम से राबदा आर्मी चीफ ने अमरीकी हुकाम से भी राबदा किया था आर्मी मालियाती इदारों से फंड्स मिलने की उमीद पर अमरीकी करंसी की कीमत में कमी आई दोस्त मुमालिक इंतजार में है कि आईमेफ पैकिज दे तो वो इमदाद ने मुश्किल फैसले करके मुलको डिफॉल्ट से बचाया अब तीन माह तक इंपोर्ट नहीं बढ़ने देंगे इसी दौरान को हिकमत अमली बनाएंगे रमासाल बिजट खसारा कंट्रूल करना है इलेक्शन कमिशन ने काफली के इंटरापation इंतखबाथ रोग दिये चोहदरे شजात के इंटरापाइटी इलेक्शन रुकाने की दर्खास पर समा चीफ इलेक्शनकमिशनर ने रिमार्क्स दिये हम दीगर फरीकें को नोटे से जारी कर रहे हैं आएंदा समा उले ऑगस् 8-8 साल قید की सजा साओधी अदालत मुल्जिमान को 20-20 हजार रयाल जर्माना की सजा भी सुनाए मुल्जिमान ने वजिराजम शिवाज शरीफ के दारे साओधी अरब के दोरान चोर-चोर के नारे लगाए थे मुल्जिमान नारे बाजी करने वाले पाकिस्तानियों को सजा के बाद मरियम नावास ने फवाद चोहदरी को मुश्टाइल कर दिया कहती है असल मुस्ताहिक इमरान है क्योंके वो इस मक्रूब प्लैनिंग के मास्टर माइंट है सजा से तो वो अब नहीं बच सकते फवाद चोहदरी ने रद्दे अमल देते हुए कहा आप इतने अकलमंद लोग हैं जहां जहां निकलेंगे लोग आपसे नराजगे का इजहार करेंगे आपने जो मुहिम औरसीस पाकिस्तानियों के खिलाफ शुरू की है किसी को कुछ करने की जरूरत ही नहीं कराटी के शहरी होशियार, खबरदार, मौन सौन का नया स्पल आज शहर में दाखल होगा महग में मौसमियाद की बारिशों का नया सलसला 9 अगस तक जारी रहने की पेश कोई दूसरा सलसला 11 से 15 अगस तक जारी रहेगा इसनाबाद समय पंचाब के मुख्लिफ शहरों में भी बादल बरसेंगे डॉलर की उन्ची परवास थम गई अमरीकी करंसी की की कीमत में कमी का रहजान पर करा इंटरविंग में डॉलर 1 रॉपए 15 पैसे सस्ता 225 पर फरोग्त होने लगा दूसरी जाने पाकिस्तान स्टॉक मार्किट में आज भी मुस्बत रहजान 100 इंडेक्स में 200 से जाइद पॉइंट्स का इसाफ़ा और पाकिस्तान कॉंसलेट बर्मिंगम में कामन वेल्थ गेम्स में हिसा लेने वाले कौमी दस्ते के एख़ास में तक्रीब कह तमाम मीडिया के इलावा कम्यूनिटी से तालुक रखने वाले शक्सियात की शरकत पाकिस्तानी वेट लिफ्टिंग में गूल्ड मैडल हासिल करने वाले नुख दस्तगीर बट ने खुसूसी तोर पर टैलन नीउस से गुफ्तगू की हेडलेंज आप जान चुके इसी के साथ नीउस टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों और अबडेट्स के लिए देखते रहें टैलन नीउस